अलो ग्रेडिव एक्टर्स दिसाइड अमिट सिंग आम एन अक्टर फिल्मेकर दिस प्रिजेट बाइ लेमन चली जिल आपका सपना ही कुछ ऐसा है कि आप अक्टर बना जाहते हैं और अगर नहीं भी बन पाए तो क्या करेंगे लेकिन मैं आपसे ये बात कहूँगा कि यदि आप वाकिम एक्टर बना जाते हैं और आपने सोच लिया है और आप इस लाइन में उतर चुके हैं तो आप पीछे कदम मत अठाईएगा क्योंकि अगर आपने पीछे कदम हटा लिया तो वो आपके जीवन का सबसे बड़ा बैक स्टैप हो जाएगा यानि कि जितने साल या पर जितने महीने आपने मेहनत की वो सब बिकर हो जाएगी वो सब व्यर्थ में चला जाएगा इसलिए पीछे कदम बिलकुल नहीं अठाना है आपको सिर्फ आगे बढ़ते जाना है धीरे बढ़िये, कोई दिक्कत नहीं है, सोच समझ के बढ़िये, कोई दिक्कत नहीं है, आप जौब कीजिए, आप कहीं भी और कुछ काम कीजिए, लेकिन अगर आप इस लाइन में आ चुके हैं, तो बरकरार रखें अपने आपको, तब ही आपको सक्सेस मिलेगी, यदि करूँगा के छोड़िये मत, क्यों? क्योंकि जब हम किसी चीज को छोड़ देते हैं, तो हमें बहुत धर लगता है, हमें ऐसा लगता है कि हम जीवर में कुछ कर पाएंगे या नहीं कर पाएंगे, और नहीं कर पाएंगे तो आगे क्या करेंगे, तो इस लिए मैं आप से कह अबीर की जो उर्जा खतम हो गई, तुम जितनी महनत कर रहे थे वह सब खतम हो गया, आपके जो चेहरे का चाम था भी खराब हो गया, खतम होने वाला है, उसको बरकारा रखने के लिए आपको क्या कर रहा है, आपको चीजे अच्छी करनी है, जैसे आप जॉब करते हैं, क्या करते हैं, आप ऐसफेश्ची कमपनी में जॉइन कर लिया, उसके बाद आप सोचते हैं, कि मैं और अच्छा करों, और किसी अच्छी कमपनी में जा कर तो ऐसे आप इंट्रिव्यो देते रहते हैं, तो ऐसे इसमें भी करने आपको, आज आपने यह उडिशन दिया, आप चाहते हो वाव तो सूचिए अगर आपने एक साल भी महनत करी और वो आपने नहीं पूरा कर पाए तो क्या होगा उसी चीज़ को समझने के लिए हम लोग आप रूपर को बतना चाहते हैं कि आप अगर वागी में अक्टर बनना चाहते हैं तो छोड़िएगा मत इस लाक्षपे पहुंचे तो अधिन करता हूं यह वीडियो में आपको बहुत कुछ कुस समंझ में आ गया होगा कि मैं आपको क्या बताना चाहता हूं अगर समझ करधा यह स क्यो कि आपकेomasra mother companies को अने वाली हैं अ कि हम सब्सक्राइब कर near 100来ना क्यों इस मिअने वार्टियो व पर आप भी अपने सपनों को साकार कर सकते हैं नमस्कार